bhagalpur के कहलगांव थाना क्षेत्र के व्यवहार न्यायालय कहलगांव गेट के सामने अचानक चाय नाश्ते की दुकान में घरेलू गैस सिलेंडर ब्लास्ट हो गया। हादसे में कोई हताहत नहीं हुआ है। गनीमत रही कि व्यवहार न्यायालय बंद था, बड़ा हादसा होने से टल गया। बताया जा रहा है कि ब्लास्ट की गूंज इतनी तेज थी कि करीब 2 किलोमीटर तक इसकी गूंज सुनाई दी। इधर घटना के बाद आसपास के दुकानदार मौके से फरार हो गए। घटना की जानकारी लोगों ने फायर ब्रिगेड को दी। इधर घटना की जानकारी मिलने के बाद फायर ब्रिगेड की टीम ने मौके पर पहुंचकर घंटों बाद आग पर काबू पाया। हादसे में 2 दुकानों में रखे सामान पूरी तरह जलकर राख हो गए हैं। दीवारों में दरारें आ गई है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि नाश्ता दुकानदार घरेलू गैस सिलेंडर से पकौड़ी बना रहा था। आज ही कनेक्शन करवाकर न्यू सिलेंडर लाया हुआ था। इसी दौरान अचानक आग लग गई। आग लगने के बाद सिलेंडर ब्लास्ट हो गया, जिसके बाद हादसा हुआ है। स्थानीय विनय ने बताया कि सिलेंडर ब्लास्ट की आवाज सुनाई दी। हादसे के बाद दुकानदार अपनी दुकान छोड़कर मौके से फरार हो गया। उन्होंने बताया कि न्यू कनेक्शन करवाकर दुकानदार सिलेंडर को दुकान पर लाया था। इसी दौरान पकौड़ी बना रहा था, अचानक गैस लीक हो गया, जिसके बाद आग लग गई और सिलेंडर ब्लास्ट हो गया। घटना के बाद दुकानदार एवं अन्य लोग मौके से फरार हो गए। इस हादसे में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। नाथनगर प्रखंड के बेलखुरिया पंचायत में भतुआ चक के वार्ड नंबर 12 स्थित नवटोलिया गांव में पुआल के टाल में अचानक आग लग गई। आग लगते ही अफरा तफरी मच गई। आसपास के लोगों की मदद से बड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। हालांकि जान माल की क्षति तो नहीं हुई, लेकिन 3 साइकिल जलकर राख हो गए। घटना को लेकर पीड़ित राजकिशोर सिंह ने बताया कि हम सुबह स्नान कर यहाँ से अपने घर गए थे, पूजा पर बैठे थे, तभी ग्रामीणों ने सूचना दी कि आपके पुआल के टाल में आग लग गई। हम दौड़े दौड़े आए और हमारे साथ सभी ग्रामीणों की मदद से आग पर काबू पाया गया। वहीं इस आग में करीब 10,000 पुआल का टाल, 3 साइकिल व 1 मोटर जल गया। ग्रामीणों की मदद से आधे घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका।
हमरा सबके कोई पता नहीं, ना ही तुरंत हमें गेले छी यहाँ से पूजा पर बैठे से हमरा पता चले कि आग लगी।
कोन चीज में आग लगलो जे?
नरुआ के टाल हमरे छलै।
कहाँ में लगलै आग?
यही जे।
कितना लगभग की की नुकसान होले?
2 साइकिल नुकसान होले, 3 साइकिल
आरो
10,000 के नरुआ के टाल छलै।
पते नहीं छै तोरा अहाँके की बतेबै।
की की नुकसान होले?
नुकसान होले 10,000 लारो।
हाँ।
3 गो साइकिल, मोटर।
लगभग सब मिला के कितना नुकसान होले?
नुकसान कम से कम 3 लाख हो।
अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट, तुतलाहट या मूक बधिरता को लेकर चिंतित हैं या बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परेशान, तो चिंता छोड़िए, क्योंकि अब bhagalpur में आ गया है इन सब का समाधान। Nirala speech and hearing clinic. Audiology, speech therapy के साथ साथ विश्व स्तरीय best digital hearing aid with rechargeable and Bluetooth facility. तो आज ही सुनने की जांच कराएं तथा सुनने की मशीन लगवाएं। Nirala speech and hearing clinic. हमारा पता है बड़ी पोस्ट ऑफिस के सामने, मेट्रो मिर्ची रेस्टोरेंट तथा सेंट्रल बैंक वाले रोड में, bhagalpur. मोबाइल 7050193341। हमारी दो और भी शाखाएं हैं, पूर्णिया में Panchvati complex, Bihar talkies road, line Bazar, Purnia और अररिया में टाउन हॉल के सामने वाले मिर्जा गालिब रोड में एबी मेडिकल के समीप।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सीपी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलम्ब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
bhagalpur के मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के किशनपुर गांव में मां के फटकार लगाने के बाद नाबालिग बेटा गुस्से में घर से भाग गया। बीते 23 अप्रैल से ही किशोर लापता है। परिजन परेशान है। किशोर के पिता डब्लू यादव ने इसको लेकर थाने में सूचना दी है। परिजन विवेक कुमार ने बताया कि किशोर अमित को उसकी मां ने पढ़ने के लिए डांट लगाई थी। इसके बाद घर से वो बाहर निकल गया। काफी खोजबीन के बाद भी उसका कोई पता नहीं चला है। अमित के पास पॉकेट में मात्र 100 रुपये ही थे।